और सभी का स्वागत और अभिनंदन। तो चलिए शुरू करते हैं पुस्तकालय सूचीकरण, लाइब्रेरी केटालोगिंग। हेडिंग लगाइए, लाइब्रेरी लॉगिंग। लाइब्रेरी केटालोगिंग की हम बात करते हैं और जो लाइब्रेरी केटालोगिंग है इसको हिंदी में हम कहते हैं पुस्तकालय सूचीकरण। क्या कहते हैं साथियों? इसको हम कहते हैं पुस्तकालय सूचीकरण। तो हिंदी में भी इसका नाम लिख लीजिए। मैं सभी बिंदु इंग्लिश में भी लिखता चलूंगा और हिंदी में भी, जो जिस माध्यम का है तो किसी को दिक्कत नहीं आएगी। पुस्तकालय सूचीकरण, पुस्तकालय सूचीकरण की बात करते हैं। लाइब्रेरी केटालोगिंग क्या है, इस यूनिट में क्या-क्या हम जानने वाले हैं, देखिए साथियों। लाइब्रेरी केटालोगिंग पुस्तकालय जो सूचीकरण है, इसमें सबसे पहले एक शब्द आता है कैटलॉग। आप जितने भी साथी मेरे साथ जुड़े हुए हैं, मैं सभी को यह कहना चाहता हूं कि पूरे धैर्य के साथ और पूरे कंसंट्रेशन के साथ आप ध्यान देना। जैसे जैसे आप मैटर देखते जाओगे आप खुद ये कहोगे सर वास्तव में आनंद आ गया। ठीक है, चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं, एक शब्द हमारे सामने आता है कैटलॉग। क्या आता है? कैटलॉग। ये कैटलॉग क्या है, इस कैटलॉग के बारे में हम जानते हैं, क्योंकि जब सूचीकरण की कैटलॉगिंग की बात आती है तो शब्द अपने सामने जाहिर सी बात आएगा कैटलॉग। तो ये एक शब्द है कैटलॉग, कैटलॉग शब्द। ये जो कैटलॉग है साथियों, इस कैटलॉग शब्द का हम सबसे पहले ये देखें कि इस शब्द की उत्पत्ति कहां से हुई है, किस भाषा से इसकी उत्पत्ति हुई है। दोस्तों ये जो कैटलॉग शब्द है, इस कैटलॉग शब्द की सबसे पहले हम उत्पत्ति देखें तो ये शब्द किस भाषा से निकलकर आया है। तो ये कैटलॉग शब्द जो है इसकी उत्पत्ति होती है ग्रीक भाषा से। कैटलॉग शब्द की उत्पत्ति किससे होती है? तो ये शब्द है ग्रीक भाषा का। कौन सी भाषा का है? ग्रीक भाषा। कैटलॉग ग्रीक भाषा का शब्द है। मैं आपको पूरा का पूरा क्लास में याद करवा दूंगा, बस शर्त यह कि आखिरी तक लगातार जुड़े रहना। ठीक है, आप खुद ये कहेंगे कि सर याद हो गया। ठीक है, तो दोस्तों यहां पर हमने कहा कि ये जो कैटलॉग शब्द है ये किस भाषा का है, तो ये ग्रीक भाषा का शब्द है। और ग्रीक भाषा का एक शब्द है काटालोगस। क्या है? काटालोगस। काटालोगस। ये जो काटालोगस शब्द है, इस काटालोगस शब्द से बना है कैटलॉग। क्या बना है? कैटलॉग। काटालोगस जो शब्द है, इस काटालोगस शब्द में हम देखें तो दो शब्द यहां पर मिलकर के इसका निर्माण करते हैं, एक काटा है और एक लोगस है। एक शब्द क्या है दोस्तों? एक शब्द हमारे सामने काटा और एक शब्द हमारे सामने कौन सा है? लोगस।
लोगस। यदि हम काटा का शाब्दिक अर्थ देखें कि काटा का शाब्दिक अर्थ क्या है, तो काटा का शाब्दिक अर्थ होता है के अनुसार या के द्वारा। इसका अर्थ क्या होता है? के अनुसार या के द्वारा। इसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है? के अनुसार या के द्वारा। और लोगस का अर्थ होता है कर्म या तर्क संगत। लोगस का अर्थ क्या है? लोगस का अर्थ है दोस्तों कर्म या तर्क संगत, कर्म या तर्क संगत। तो हमने एक बात यहां पर जानी, क्या जानी कि जो कैटलॉग शब्द है, ये कैटलॉग शब्द किस भाषा का है? तो ये ग्रीक भाषा का शब्द है। ग्रीक भाषा का एक शब्द जो है काटालोगस, और काटालोगस जो शब्द है ये दो शब्दों से मिलकर बना है, काटा और लोगस। इस काटा का शाब्दिक अर्थ है के द्वारा या के अनुसार, और इस लोगस का अर्थ है साथियों कर्म या तर्क संगत। क्लियर? तो ग्रीक भाषा याद रखनी है और काटालोगस शब्द याद रखना है। अब हम इस कैटलॉग शब्द का यदि ये देखें कि जो कैटलॉग शब्द है, इस कैटलॉग शब्द को हम किस संदर्भ में उपयोग कर रहे हैं, तो यदि इस कैटलॉग शब्द का हम संदर्भ देखें तो इसका जो संदर्भ है ये संदर्भ है उपकरण से, यानी कि टूल। किससे है इसका संबंध जो है, इसका संदर्भ जो है वो टूल से है। टूल का मतलब क्या होता है भाई? उपकरण। और उपकरण का मतलब क्या होता है कि किसी अन्य के बारे में जानकारी देने वाला, किसी अन्य के बारे में जानकारी देने वाला टूल या किसी अन्य के बारे में जानकारी देने वाला उपकरण। आपसे कहे कि कैटलॉग शब्द को किस संदर्भ में उपयोग किया जाता है, तो इसको टूल के संदर्भ में उपयोग किया जाता है, क्योंकि आगे हम बात करेंगे कि ये जो कैटलॉग है इसी को पुस्तकालय की कुंजी कहते हैं, की ऑफ लाइब्रेरी। ये कैटलॉग ही क्या है? ये पुस्तकालय की कुंजी है, पुस्तकालय की कुंजी। बहुत अच्छा प्रश्न बनता है, निम्न में से किसे पुस्तकालय की कुंजी कहते हैं? पुस्तकालय की कुंजी किसे कहते हैं? पुस्तकालय की कुंजी। तो कैटलॉग को, क्योंकि कैटलॉग हमें पुस्तकालय के बारे में संपूर्ण जानकारी देता है, वहां जो संग्रहण है पुस्तकालय में उसके बारे में हमें जानकारी देता है। कैटलॉग से हमें पता चलता है कि किसी लेखक के कितने ग्रंथ हैं, ठीक है। कैटलॉग से हमें पता चलता है कि ग्रंथ के कितने विषय हैं। इन सब चीजों के बारे में हमें किससे, कैटलॉग से पता लगता है। अपन कई बार होता है ना, जैसे किसी शॉप पे जाते हैं और हम कहते हैं भाई साहब कैटलॉग दिखा दो। जैसे आप टाइल्स लेने जाते हैं, ठीक है, तो जो अपन फर्श पे टाइल लगाते हैं, अब इतनी सारी टाइल आप देख नहीं सकते, इसलिए आप कहते हो साहब कैटलॉग दे दो। तो कैटलॉग में हम क्या करते हैं, हाँ ये कलर ये डिजाइन अच्छी लग रही है ये निकालो। तो इससे क्या होती है, श्रम की बचत होती है, इससे टाइम की बचत होती है, इससे आपकी बचत होती है, इससे कर्मचारी की बचत होती है। बात क्लियर? ओके। तो कैटलॉग जो है इसको पुस्तकालय की क्या कहते हैं, कुंजी कहते हैं। अब बात ये आती है कि साहब इस कैटलॉग का उद्देश्य क्या है, कैटलॉग का उद्देश्य क्या है, हम क्यों कैटलॉग को जो है वो पुस्तकालय में अपनाएं। तो इसके उद्देश्य की यदि हम बात करें तो कैटलॉग का जो उद्देश्य है वो होता है पुस्तक खोजने में मदद करना। जैसे मैंने अभी आपको एग्जाम्पल दिया कि हम एक टाइल शॉप में गए और हमने कहा भाई साहब टाइल दिखा दीजिए। अब वो टाइल के इतने इतने बड़े पैकिंग डिब्बे वो उतार उतार के लाएगा, दिखाएगा, कितना समय खराब होगा, ठीक है, कितना श्रम लगेगा, भाई परिश्रम करना पड़ेगा उसको, ठीक है, नुकसान होने की आशंका हो सकती है कि बार बार उतारेगा करेगा, हो सकता है छूट जाए टूट जाए। यानी कि यहां पर एक बात ध्यान रखें, यहां पर हम चूंकि बात कर रहे हैं पुस्तकालय के विषय में, तो हम डायरेक्ट पुस्तक खोज लें। हमने कैटलॉग में देखा कि कौन सी पुस्तक चाहिए, वहीं से उसका विवरण मिल गया कि यह पुस्तक पुस्तकालय में किस स्थान पर रखी है। यहीं से कैटलॉग से ही हमें यह पता चल गया कि ये जो पुस्तक है उसका शीर्षक क्या है, इस पुस्तक का विषय क्या है, इस पुस्तक का लेखक क्या है। तो जब हमें कैटलॉग से ये सारी चीजें पता चल रही हैं, ठीक है, बात समझ आ रही है कि हमें कैटलॉग से ही पता चल रहा है कि पुस्तक का शीर्षक क्या है, पुस्तक का विषय क्या है, पुस्तक का लेखक क्या है, क्योंकि कैटलॉग में पुस्तक का शीर्षक, विषय, लेखक, ये सभी क्या होते हैं, ये सभी शामिल होते हैं। तो उद्देश्य क्या हो गया कैटलॉग का? कैटलॉग का उद्देश्य हो गया पुस्तक खोजने में मदद करना। क्या करना? पुस्तक खोजने में मदद करना। तो ये लो साहब उद्देश्य। तो कैटलॉग का उद्देश्य हो गया पुस्तक खोजने में मदद करना, पुस्तक खोजने में, पुस्तक खोजने में मदद करना, पुस्तक खोजने में मदद करना। क्यों? क्योंकि कैटलॉग में कौन-कौन शामिल होता है? लेखक शामिल होता है, यानी कि लेखक के बारे में डिटेल होती है, विषय के बारे में डिटेल होती है, ठीक है, लेखक के बारे में डिटेल होती है, विषय के बारे में डिटेल होती है और शीर्षक के बारे में डिटेल होती है। ये सारी डिटेल आपको कैटलॉग में मिल जाती है। तो आप आसानी से पुस्तक को खोज लेते हैं कि वो पुस्तकालय में किस स्थान पर, किस रैक में, किस सेल्फ में रखी है, ठीक है। इसीलिए तो इसको पुस्तकालय की क्या कहते हैं, कुंजी कहते हैं कि क्या चीज कहां रखी है। पुस्तकालय का जो संग्रहण है वो पुस्तकालय के संग्रहण के बारे में पूरी जानकारी हमें कौन दे देता है, कैटलॉग दे देता है। क्लियर? अब यहां पर देखिए, हम यदि इस कैटलॉग के अर्थ की बात करें कि इस कैटलॉग का वास्तव में अर्थ क्या है, मोनू अभी 11 बजे से स्टार्ट हुई है डियर। तो यदि हम बात करें कि कैटलॉग जो है, इस कैटलॉग का अर्थ क्या है, तो कैटलॉग क्या है दोस्तों, किसी संग्रहण की व्यवस्था को तर्क संगत रीति से स्पष्ट करता है। जैसे ये पुस्तकालय है, पुस्तकालय के अंदर संग्रहण है, यानी किताबें रखी हैं, किताबों का संग्रहण है। अब उन किताबों के संग्रहण की क्या व्यवस्था है, कौन से विषय की किताबें कहां रखी हैं, तो पुस्तकालय में जो पुस्तकों का संग्रहण है उस संग्रहण की व्यवस्था क्या है, उस व्यवस्था की जो तर्क संगत रीति है उस तर्क संगत रीति को कौन स्पष्ट करता है, कैटलॉग स्पष्ट करता है। यानी कि कैटलॉग हमें यह बताता है कि पुस्तकालय में जो पुस्तकें रखी हैं उनकी व्यवस्था क्या है, कहां पर वो रखी है और कैसे उनके पास आसानी से कम समय में पहुंचा जा सकता है। तो यदि हम कैटलॉग के अर्थ की बात करें, कैटलॉग के अर्थ की बात करें साथियों, तो किसी संग्रहण की व्यवस्था को, किसी संग्रहण की व्यवस्था को तर्क संगत रीति से क्या करना, स्पष्ट करना, इसका क्या हो जाता है, अर्थ हो जाता है। तो यहां अगर मैं इसका अर्थ लिखूं तो यहां हम लिख सकते हैं संग्रहण की व्यवस्था या संग्रह की व्यवस्था का, संग्रह की व्यवस्था का तर्क संगत स्पष्टीकरण। तर्क संगत यानी लॉजिकल, लॉजिकल होना चाहिए। तर्क, संग्रह की व्यवस्था का तर्क संगत स्पष्टीकरण, या सीधे कह दो तर्क तर्क संगत स्पष्ट करना, संग्रह की व्यवस्था को तर्क संगत स्पष्ट करना, स्पष्ट करना, लॉजिकली स्पष्ट करना, ये हो गया कैटलॉग का अर्थ। यहां पर हमने जो चर्चा की है मेरे हिसाब से आपको ये सामान्य बातें समझ में आ गई होंगी। ठीक है, क्या क्या अपन ने बात की, तो हमने यहाँ पे बात की कैटलॉग की। कैटलॉग शब्द कहां से लिया गया, ग्रीक भाषा से लिया गया। ग्रीक भाषा, ठीक है, ग्रीक भाषा आज से ही प्रारंभ किया है कविता, राधे राधे भाई। ठीक है, तो कैटलॉग शब्द जो है ये ग्रीक भाषा से लिया गया है, काटालोगस शब्द से बना है। काटालोगस में दो शब्द है, काटालोगस, काटा का अर्थ है के द्वारा, के अनुसार, और लोगस का अर्थ है कर्म या तर्क संगत। फिर हमने कहा संदर्भ, किस संदर्भ में कैटलॉग को उपयोग करते हैं, तो catalogue is a tool for library, ये पुस्तकालय के लिए एक उपकरण का कार्य करता है, एक टूल है। इस पुस्तकालय का, इसे ही पुस्तकालय की कुंजी कहते हैं, क्योंकि पुस्तकालय में कौन सी चीज या कौन सी पुस्तक कहाँ रखी है इसके बारे में हमें कैटलॉग जानकारी देता है, इसलिए कैटलॉग को पुस्तकालय की क्या कहते हैं साथियों, कुंजी कहते हैं। ठीक है, उद्देश्य क्या है, तो कैटलॉग का उद्देश्य है पुस्तकें खोजने में मदद करना। ये पुस्तकों को खोजने में मदद इसलिए करता है क्योंकि कैटलॉग में विषय, कैटलॉग में शीर्षक, कैटलॉग में लेखक आदि की जानकारी हमें उपलब्ध हो जाती है। अर्थ क्या है कैटलॉग का, तो हमने जो भी पुस्तकालय में संग्रह किया हुआ है उस संग्रह को हमने किस तरह से व्यवस्थित किया है उसकी तर्क संगत स्पष्टीकरण करना। संग्रह की व्यवस्था को तर्क संगत स्पष्ट करना क्या है, इस कैटलॉग का अर्थ है।